Hey what's up everyone, this is Hitesh Jetwani. आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ class 10, uh, first flight English के चैप्टर 1 की दोनों poems, uh, Dust of Snow and Fire of Ice. Uh, अगर हम दोनों पोएम की बात करें, Dust of Snow, Fire and Ice, दोनों poem, both poems are written by Robert Frost. And Robert Frost जो है वो कैसे कवि माने जाते हैं, जो बहुत छोटी कविताएँ लिखते हैं बट उनका जो मीनिंग होता है वो बहुत गहरा, बहुत डीप रहता है। तो Dust of Snow की अगर हम बात करें तो ये कुछ ऐसा इंसिडेंट है, रॉबर्ट फ्रॉस्ट जो है, जो पोएट हैं, वो कुछ चीज़ों की वजह से अपना पूरा दिन जो था वो ख़राब कर चुके थे। समटाइम्स इट हैपन्स कि कोई चीज़ हमारे साथ बहुत बुरी हो जाती है, हम पूरे दिन उसी बारे में सोचते रहते हैं, तो हम क्या करते हैं, हमारा पूरा दिन ख़राब कर देते हैं उसी के पीछे, उसी के बारे में सोचते हुए। तो ये पोएम कुछ उसी के ऊपर है। Let us start. The way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree. तो हम सबसे पहले वर्ड मीनिंग देखते हैं। हेमलॉक ट्री जो है वो एक पॉइजनस ट्री है, अ, जिसके ऊपर वाइट फ्लावर्स आते हैं। तो ए, अ, हुआ क्या कि जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट थे वो एक, अ, पेड़ के नीचे बैठे और वो पेड़ जो था वो कौन सा था, हेमलॉक ट्री था। उसके ऊपर एक क्रो आया जिसने शुक किया, जिसकी वजह से जो पेड़ के ऊपर जो स्नो के डस्ट पार्टिकल्स पड़े हुए थे वो किसके ऊपर जाके गिर गए, रॉबर्ट फ्रॉस्ट के ऊपर जाके गिर गए। आपके साथ होता तो आप क्या करते?
तुम ठीक तो हो? मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का।
ना ना ना, ओके, तो चलो <clears throat> आगे बढ़ते हैं। Has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had ruined. तो हुआ क्या, जैसे ही, अ, वो जो स्नो जो थी, वो जो बर्फ़ थी उनके ऊपर गिरी, उसकी वजह से उनका मूड थोड़ा लाइट हो गया, अ, उनको थोड़ा सा अच्छा लगा और उनका जो पूरा दिन था उसका एक छोटा सा पार्ट जो था उन्होंने बचा लिया। ठीक है, बहुत ही छोटी कविता है बट विद डीप मीनिंग। ये, अ, the centre idea of, uh, poem ऐसा बोलना चाह रहे हैं कि अगर कुछ भी चीज़ हमारे साथ बुरी होती है, हमें पूरा दिन उसके बारे में नहीं सोचना चाहिए, हमें आगे बढ़ना चाहिए और हमारा जो बाकी का दिन जो पड़ा है उसको अच्छी तरीके से उसका यूटिलाइज़ करना चाहिए। हमारी जो आगे की सेकेंड पोएम है that is Fire and Ice. Fire Ice <clears throat> यहाँ पे अगर हम देखें तो, आ, कुछ साइंटिस्ट जो हैं वो ऐसा मानते हैं ये जो पूरी दुनिया जो है वो एक दिन आग की वजह से ख़त्म हो जाएगी और कुछ लोग जो हैं वो ऐसा मानते हैं जो आइस की वजह से ख़त्म हो जाएगी। बट यहाँ पे रॉबर्ट फ्रॉस्ट जो है ये सिम्बॉलिकली फायर जो है वो एक डिज़ायर के साथ कंपेयर करते हैं, जो हमारी डिज़ायर्स होती हैं, हमारे पैशंस होते हैं। दूसरा आइस जो है वो हैट्रेड, मतलब हम किसी को हेट करते हैं, <clears throat> उसके साथ कंपेयर किया गया है। तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट का भी यही मानना है कि दुनिया एक दिन फायर मीन्स या तो डिज़ायर की वजह से ख़त्म हो जाएगी या तो आइस, जैसे कि हम लोगों से हेट करते रहते हैं, उसकी वजह से ख़त्म हो जाएगी। तो let us start the poem. Some say the world will end fire, some say in ice. From I have tasted of desire, I hold with those who favour fire. तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट का ये कहना है, कुछ लोग ऐसा बोलते हैं जो दुनिया जो है पूरा वर्ल्ड जो है वो फायर की वजह से ख़त्म हो जाएगा, कुछ लोग बोलते हैं आइस की वजह से ख़त्म हो जाएगा। From what I have tasted of desire, but मैंने डिज़ायर को देखा हुआ है। जैसे कि अगर हम बात करें डिज़ायर्स मतलब अगर हम एक एग्जांपल लेते हैं हिटलर का, तो Hitler was the only person जिसकी वजह से वर्ल्ड वॉर टू हुई थी एंड उनकी जो डिज़ायर थी, जो दुनिया के रूल, दुनिया के ऊपर रूल करने की डिज़ायर थी, उसकी वजह से ही बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हो चुका था। I hold with those who favour the fire, और मैं <clears throat> ऐसा मानता हूँ दुनिया फायर की वजह से मतलब डिज़ायर की वजह से ख़त्म हो जाएगी। सेकेंड स्टैंजा पढ़ते हैं, but if it had to be perish twice I think I know enough of it. तो पेरिश का जो मतलब है वो डाई मतलब आ, मर जाना। दूसरा, to say that for destruction ice is also great and would suffice. Suffice का मतलब रहता है सफिशिएंट, तो इसका मीनिंग हम देखते हैं। But if I had to perish twice, अगर मुझे मौका मिलता है दो बार मरने का, I think I know enough of hate, मैं हेट के बारे में भी जानता हूँ, मैं आइस के बारे में भी अच्छी तरीके से जानता हूँ। To say that for destruction ice is also great, हाँ जो आइस की वजह से मतलब जो हार्ट रेट या हेट की वजह से डिस्ट्रक्शन होगा वो भी बहुत, बहुत बड़ी बात रहेगी, वो भी बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन होगा। एंड it would suffice, और वो सफिशिएंट रहेगा पूरे वर्ल्ड को ख़त्म करने के लिए। I hope आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कुछ भी क्वेश्चन है तो प्लीज़ कमेंट, कमेंट बॉक्स में आपके क्वेश्चंस लिख दीजिए। And please subscribe my channel, keep watching, stay safe and have a great day. Bye bye.